नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार शुक्ला PVRstudy पर आपका स्वागत करता हूं। यह है चैप्टर नंबर 2 और इसकी एक्सरसाइज है 2.2 बहुपद। बहुपद की Exercise 2.2 है। तो आइए देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन क्या है और वन बाय वन क्वेश्चन को करते हुए चलते हैं, लेकिन उससे पहले हम जानेंगे कुछ कॉन्सेप्ट्स को। बिना कॉन्सेप्ट सीखे हम चैप्टर आगे नहीं बढ़ाते हैं, जिससे आपको अच्छे से समझ में आया सारा क्वेश्चन। तो आइए देखते हैं इसका पहले कॉन्सेप्ट्स क्या है। तो कॉन्सेप्ट्स में सबसे पहले आता है शून्यक, कि बहुपद का शून्यक कैसे देखते हैं। बहुपद का शून्यक, बहुपद का शून्यक होता क्या है। मान लीजिए कोई बहुपद है पी एक्स बराबर five x square minus three x minus two, मान लीजिए ये कोई बहुपद है, तो इसका शून्यक क्या होगा। तो अगर हम मानते हैं पी, हम कहते हैं x बराबर वन रखने पर, x बराबर वन रखते हैं, तो ये पी वन की वैल्यू क्या आएगी, फाइव इंटू वन का square minus three into one minus two. P one equal to one का स्क्वायर वन ही होगा, फाइव वन ज़ा फाइव, पाँच माइनस तीन एक कम तीन माइनस दो, और ये five minus five equal to zero आ गया। यानी यहाँ पर पी वन क्या आ गया, जीरो। जब x का जो मान रखने पर, x का जो मान रखने पर बहुपद का मान शून्य आ जाए, x का जो मान रखने पर बहुपद का मान शून्य आ जाए, वही बहुपद का क्या होगा, शून्यक होगा, वही बहुपद का शून्यक होगा। तो इस बहुपद का शून्यक कितना है, वन। शून्यक क्या है, वन। x बराबर वन हो गया। अब इस x बराबर वन को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, x minus one equal to zero, ये आगे यूज होगा। तो ये है आपका कॉन्सेप्ट, इसको आपको सीखना बहुत ज़रूरी था। अब हम आगे क्वेश्चन फटाफट करते चलेंगे, आपको कहीं कोई भी परेशानी नहीं होगी। यहाँ पर देखिए एक बार फिर से देख लेते हैं, पी एक्स बराबर ये बहुपद था five x square minus three x minus two, हमने x बराबर वन रख दिया, जहाँ जहाँ हमें x दिखेगा वहाँ वहाँ वन रख देंगे, वन वन वन, ठीक है, बस इसको सॉल्व कर लेंगे। पी वन फाइव वन जा फाइव, ये ऐसे जीरो आ गया। तो आइए देखते हैं Exercise 2.2, Exercise 2.2 पहला क्वेश्चन।
चलिए देखते हैं। ये है पहला क्वेश्चन। इसमें क्या कह रहा है, निम्नलिखित पर बहुपद five x minus four x square plus three के मान ज्ञात कीजिए। किस पे, x इक्वल टू ज़ीरो पर। तो हम जब इस बहुपद पर x बराबर जीरो रखेंगे तो क्या मान आएगा, वही हमको बताना है। आइए देखते हैं। पी एक्स बराबर क्या है हमारा बहुपद, five x minus four x square plus three. चलिए देखते हैं आगे। अब अगर x बराबर जीरो दिया है तो हम पी एक्स मान लेंगे, five x minus four x square plus three. P x इसलिए मानते हैं क्योंकि बहुपद को हम पी एक्स क्यू एक्स ऐसे मान लेते हैं। तो x के जगह पे जीरो रखेंगे, equal five into zero minus four into zero का स्क्वायर करेंगे, जीरो ही रहेगा, प्लस थ्री इक्वल फाइव को जीरो में मल्टीप्लाई करेंगे जीरो माइनस जीरो से गुणा करेंगे जीरो प्लस थ्री, जीरो जीरो ये कोई मतलब नहीं है और आंसर आ गया थ्री। तो इसका आंसर क्या आया कि अगर पहले में x बराबर जीरो रखेंगे तो इस बहुपद का जो मान आएगा वो आएगा थ्री। ठीक है, हमें यही निकालना था कि निम्नलिखित बहुपद पर इतने इतने के मान ज्ञात कीजिए जब x बराबर जीरो, तो ये हमारा हो गया थ्री हो गया आंसर। ठीक है, अब दूसरे में क्या है, बहुपद यही है, बहुपद यही सिर्फ मान में परिवर्तन किया गया है। अब की निकालना x, x equal to minus one, x की जगह पर माइनस वन रखना है। ठीक है, तो हम बहुपद यही लेंगे, p x equal to five x minus four x square plus three, बहुपद यही है, x की जगह पर अब की माइनस वन रखना है, तो p माइनस वन का मान निकालना है, क्या आ जाएगा, फाइव इंटू एक्स की जगह पे minus one minus four into minus one का square plus three. Five minus one में मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फाइव, फिर माइनस वन का जब स्क्वायर होगा बाहर आएगा तो ये प्लस वन हो जाएगा, और माइनस फोर और इंटू प्लस वन क्या हो जाएगा, माइनस का फोर वन जा फोर प्लस थ्री, पाँच और चार माइनस पाँच माइनस चार जुड़कर माइनस नौ हो जाएंगे प्लस थ्री, और ये माइनस और प्लस घट जाएगा, माइनस और प्लस घट जाएगा, माइनस नाइन, माइनस नाइन में प्लस थ्री ऐड होगा तो कितना आ जाएगा, minus six. Minus six is your right answer, क्योंकि जब माइनस वाला सिंबल बड़ा है तो माइनस चिन्ह यहाँ पर लग जाएगा। अगर आपको ये जोड़ना घटाना नहीं आता तो आप PVRstudy की बेसिक मैथ्स जरूर देखिए, वहाँ पर आपको समझ में आएगा।
तो माइनस नाइन में से थ्री जब जुड़ेगा तो ये घट जाएगा क्योंकि सिंबल क्या है, डिफरेंस है, तो ये माइनस सिक्स आ गया। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा। तीसरे में क्या कह रहा है, इसमें लेना है x बराबर दो, x इक्वल टू टू। ये होमवर्क है, होमवर्क है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इजी है इसलिए हम छुड़वा दे रहे हैं, आप लोग ट्राई करिए, नहीं आएगा तो हम बताएंगे, कोई बात नहीं, ठीक है। तो हम आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। आप लोग ट्राई करिए, क्वेश्चन आ जाएगा, बहुत इजी है, नहीं तो कहिए तो हम बता ही देते हैं। चलिए एक ही क्वेश्चन है तो बता ही देते हैं। तो P x equal to five x minus four x square plus three, जल्दी जल्दी देखिए क्योंकि अब फाइव की जगह पर इस बार x बराबर दो लेना है, तो पी टू का मान आएगा five into two minus four, two का स्क्वायर प्लस थ्री, पाँच दूना दस माइनस दो दूना ये क्या हो जाएगा चार, और चार का फिर चार में गुणा होगा चार चौक, चलिए एक लाइन और कर देते हैं, फोर इंटू टू टू जा फोर प्लस थ्री, फिर आ जाएगा दस माइनस चार चौक सोलह धन तीन, ठीक है। अब क्या होगा, धन दस धन तीन एक में जुड़ जाएगा तेरह और माइनस सोलह, तेरह माइनस सोलह क्या आ जाएगा माइनस में तीन, तेरह तीन सोलह, माइनस में तीन आपका आंसर हो गया। चलते हैं आगे, चलिए देखिए ये है क्वेश्चन नंबर टू। निम्नलिखित बहुपद में प्रत्येक के लिए पी जीरो, पी वन तथा पी टू ज्ञात कीजिए। ये एक बहुपद है पी वाई बराबर y square minus y plus one. इस पे हमें तीन मान ज्ञात करना है, क्या क्या क्या, एक बार y बराबर हम जीरो रखेंगे, एक बार y बराबर एक रखेंगे, एक बार y बराबर दो रखेंगे। तो आइए देखते हैं एक बाई वन बाई वन कैसे करेंगे। y इक्वल टू जीरो रखने पर, y बराबर जीरो रखने पर, तो ये क्या हो जाएगा p zero equal to y की जगह जीरो रखना है, जीरो का square minus zero plus one, zero zero कुछ नहीं होगा और आंसर क्या आ जाएगा वन। तो आपका वन आपका क्या हो गया आंसर, पहला आंसर। तीन आंसर निकालना है तो पहला आ गया ये। अब फिर लिखेंगे y बराबर वन रखने पर, तो y जब वन रखेंगे p1 का मान आ जाएगा, p1 बराबर क्या आ जाएगा, y की जगह पे वन रखेंगे, वन का square minus one plus one, one का स्क्वायर क्या हो जाएगा वन और माइनस वन प्लस वन, चाहे यहाँ पे आप माइनस वन प्लस वन काट सकते हैं और आंसर क्या आ गया वन।
One is your answer. ठीक है, आइए आगे देखते हैं। अब क्या रखेंगे, y बराबर दो रखने पर by the putting of y equal to two, तो क्या आ जाएगा, पी टू, पी वाई की जगह पे पी टू रख देंगे, वाई स्क्वायर यानी टू स्क्वायर माइनस वाई यानी टू प्लस वन, और फिर आ जाएगा टू टू ज़ा फोर माइनस टू प्लस वन। इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं यहीं पे, लेकिन देखिए चार प्लस प्लस वाला जुड़ेगा, चार एक पाँच माइनस दो, पाँच में से दो गया कितना आ गया तीन, थ्री इज योर आंसर। तो इस तरह से सभी आपको इसमें कर लेने हैं। इसके हैं टोटल चार पार्ट, लेकिन हम अब चारों पार्ट आपको नहीं बताएंगे, ए, हम बताते हैं दूसरा और तीसरा और चौथा होमवर्क है, नहीं तो हम बताएंगे आपको दूसरा और तीसरा होमवर्क है, दूसरा और तीसरा, दूसरा पार्ट और तीसरा पार्ट होमवर्क है। हम आपको बताते हैं चौथा पार्ट, कुछ अलग लग रहा है। तो चौथा पार्ट है P x equal to x minus one और एक्स प्लस वन। तो हम चौथा देखते हैं। चौथे में फिर वही करना है, क्या क्या करना है, इसमें भी एक बार जीरो, एक बार वन, एक बार टू रखेंगे। तो पी एक्स, एक्स बराबर x minus one, x plus one है, तो हम यहाँ पर एक्स बराबर जीरो रखने पर, जब एक्स बराबर जीरो रखेंगे तो हमें पी जीरो मिल जाएगा। जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ जीरो रखेंगे, जीरो माइनस वन इंटू, यहाँ पर बीच में इंटू लगा रहता है, बीच में कुछ नहीं रहता, दो ब्रैकेट के बीच में अगर कोई सिंबल नहीं है तो यहाँ पे इंटू का सिंबल होता है, जीरो प्लस वन। ठीक है, अब ये आ जाएगा जीरो में से माइनस वन होगा तो माइनस वन ही रहेगा, इंटू प्लस वन, तो minus one into plus one, one one ज़ा वन, और सिंबल किसका लगेगा, माइनस का, माइनस और प्लस का मल्टीप्लाई माइनस होता है। तो आंसर क्या आ गया आपका, minus one is your right answer. तो एक क्वेश्चन में तीन आंसर आएंगे। तीसरा आ, फिर क्या रखेंगे, x बराबर वन रखने पर, x बराबर वन रखेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, पी वन, और पी वन मिलेगा तो हमारा इक्वेशन क्या है, x minus one x plus one, तो x minus one x plus one की जगह पे वन की जगह x की जगह पे क्या रखेंगे, वन, वन माइनस वन और फिर वन प्लस वन, बीच में इंटू का सिंबल रहता है आपको पता है, वन में से वन जाएगा जीरो हो जाएगा। ठीक है, एक से एक गया क्या, जीरो, और वन, यहाँ पर इंटू का सिंबल है, into one plus one two हो जाएगा। और जब किसी नंबर में जीरो से गुणा होता है तो वो जीरो हो जाता है, तो आपका आंसर क्या आ गया, जीरो, जीरो आपका आंसर हो गया। ठीक है, अभी एक बार और इसमें करेंगे, x बराबर दो रखने पर, जब x बराबर दो रखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, पी टू का मान मिल जाएगा। हमें पी टू भी निकालना है, तो पी टू रखेंगे तो x जगह पे ये देखिए x जगह क्या हो जाएगा, टू माइनस वन, फिर x जगह टू प्लस वन। ठीक है, दो में से एक गया एक, इंटू यहाँ पर है दो एक तीन, तो थ्री वन जा आंसर क्या आ गया आपका, three, three your right answer. तो ये है आपका Exercise 2.2 का दूसरा क्वेश्चन समाप्त होता है। आपको इसमें होमवर्क क्या करना है, दूसरा और तीसरा पार्ट होमवर्क करना बेहद आसान क्वेश्चन है, इसी तरीके से आपको करना। अगर हम सब बताएंगे वीडियो काफ़ी लंबा होगा और आपको भी तो कुछ करना चाहिए, नहीं तो समझ में क्या आएगा। ठीक है, तो चलते हैं, बढ़ते हैं आगे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है कि सत्यापित कीजिए कि दिखाए गए मान निम्नलिखित स्थितियों में संगत बहुपद के शून्यक हैं। हमने आपको बताया शून्यक क्या होते हैं कि अगर बहुपद पे x का मान रखने पर अगर इसका मान शून्य आ जाता है तो वो इसका शून्यक है। तो इसमें आंसर क्वेश्चन में दिया गया है पी एक्स बराबर three x plus one, x बराबर माइनस वन पर क्या ये इसका शून्यक है। तो आ, हम देख लेते हैं कैसे देखेंगे, x का मान इस बहुपद में रख कर देखेंगे। तो x बराबर माइनस वन बाई थ्री रखने पर तो क्या आ जाएगा, p minus one by three equal to three के जगह पर क्या रखेंगे, minus one by three, minus one by three plus one, three से three cancel, minus one plus one cancel होके जीरो आ गया। यानी कि इस बहुपद का मान माइनस वन अपान थ्री पर जीरो हो रहा है, तो माइनस वन अपान थ्री इस बहुपद का क्या है, शून्यक है। तो सत्यापित कीजिए कि दिखाए गए मान निम्नलिखित स्थितियों के बहुपद के शून्यक हैं, तो हाँ, क्या है, हाँ शून्यक, हाँ माइनस वन अपान थ्री दिए गए बहुपद का, दिए गए बहुपद का शून्यक है। बस यही हम हमारा यही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, बहुत ही आसान है। दूसरा करवा ही देते हैं। इसमें क्या है कि पी एक्स बराबर P x equal to five x minus pi, और निकालना है एक्स बराबर फोर अपान फाइव पे, ठीक है, एक्स बराबर फोर अपान फाइव पे। तो एक्स की जगह पे फोर अपान फाइव रखते हैं तो क्या आ जाएगा, P four upon five equal to five into x की जगह पे four upon five minus pi, ठीक है। फाइव से फाइव कैंसिल, क्या आया फोर माइनस पाई, तो इसका मान क्या आ गया फोर माइनस फाइव। तो इसमें क्या लिखेंगे, नहीं, नहीं दिया गया मान, दिया गया एक्स का मान बहुपद के लिए शून्यक नहीं है। ये देखिए दिए गए मान निम्नलिखित स्थितियों में संगत बहुपद के शून्यक हैं, तो यहाँ शून्य नहीं आया, तो हम क्या लिखेंगे, नहीं दिया गया मान बहुपद के लिए शून्यक नहीं है। दिया गया मान बहुपद के लिए शून्यक नहीं है, ठीक है। तो इसी तरह से इसको सॉल्व करना है। दूसरे के बाद हम क्वेश्चन नंबर करते हैं चौथा, चौथा क्वेश्चन करेंगे। तो चौथे में क्या दिया है, P x equal to x plus one x minus one. X equal to दो मान दिया गया, माइनस वन पे भी चेक करना है और टू पे भी चेक करना है। तो हम पहले वन पर माइनस वन पर चेक करते हैं, पी माइनस वन, तो एक्स यहाँ पे माइनस वन प्लस वन और एक्स यहाँ पे माइनस वन और माइनस टू लिख लेंगे। तो क्या आ जाएगा, minus one plus one cancel हो गया, zero into minus three, zero को थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आ जाएगा। तो अब ये मान बहुपद का मान क्या आ गया, जीरो आ गया, किस पे, माइनस वन पे। तो लिख देंगे माइनस वन पर बहुपद का मान शून्य रहा, अतः माइनस वन बहुपद का शून्यक है, ठीक है। अब आइए चेक कर लेते हैं टू पर भी, पी टू का मान निकालते हैं, क्या आएगा, टू प्लस वन, एक्स जगह पे टू रखेंगे, फिर टू माइनस टू, दो एक तीन इंटू दो में से दो गया जीरो, थ्री जीरो जीरो, तो यहाँ पर भी क्या आ गया जीरो, तो ये भी टू भी क्या है, बहुपद के लिए एक शून्यक है, क्योंकि बहुपद का मान शून्य आ रहा है, ठीक है। आइए देखते हैं अब छठवां क्वेश्चन, पांचवा होमवर्क है, छठवां देखते हैं। हाँ, होमवर्क कौन कौन सा है यहाँ पर देख लीजिए। हमने क्वेश्चन नंबर तीसरा नहीं करवाया, होमवर्क है, चौथा करवा दिया और पांचवा भी होमवर्क है, पांचवा भी आप लोग करिए। हम छठवां और सातवां क्वेश्चन बताते हैं, आठवां भी होमवर्क है, आठवां भी क्या है, होमवर्क है, ठीक है। तीसरा, पांचवा, आठवां क्वेश्चन बेहद आसान क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको करिए। हम अब बताते हैं छठवां क्वेश्चन। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में है P x equal to L x plus m, जहाँ पर एक्स का मान रखना है माइनस एम अपान एल, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पी एक्स यहाँ पे minus m upon L equal to L into x यहाँ पे क्या रखिए minus m upon L plus m, L से L cancel, minus m plus m से कैंसिल जीरो आ गया, minus m plus m cancel हो गया, जीरो आ गया, जीरो आपका क्या हुआ, आंसर हुआ। तो यहाँ पर जब x का मान रखने पर जीरो बहुपद का मान आ जाता है तो x क्या हो जाता है इसका, शून्य का। तो हाँ लिख देंगे, हाँ x बराबर माइनस एम अपान एल रखने पर बहुपद का मान शून्य रहा, अतः यह बहुपद का एक शून्यक है। तो x बराबर माइनस एम अपान एल एक शून्यक है, ठीक है। बस इसको आप लिख लीजिए, हम बार बार ना नहीं लिखेंगे। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन में है P x equal to three x square minus one, three x square minus one, x की वैल्यू क्या रखना है, minus one upon root three और टू अपान रूट थ्री। तो पहले minus one upon root three रख के देखते हैं, तो P minus one upon root three क्या हो जाएगा, थ्री इंटू एक्स की जगह पे minus one upon root three का square minus one, three into, अब यहाँ पर minus one upon root three दो बार गुणा होगा, minus one upon root three into minus one upon root three, विस्तार से करके बताते हैं जिससे आपको आसानी से समझ में आए। अब देखिए माइनस माइनस का गुणा प्लस हो जाएगा, थ्री इंटू माइनस माइनस का गुणा प्लस, और root three into root three का गुणा पिछली एक्सरसाइज में हम आपको बता चुके हैं, अगर root x into root x है तो क्या हो जाता है, एक्स हो जाता है। तो यहाँ पे root three into root three क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो वन और माइनस माइनस का गुणा प्लस हो जाता है, तो वन अपान थ्री और माइनस वन, तो थ्री से थ्री कैंसिल, यहाँ पर वन और minus one equal to zero. तो minus one upon root three पर आपका आंसर जीरो आ रहा है, तो आंसर में आप क्या लिखेंगे, हाँ minus one upon root three एक शून्यक है, इस बहुपद का एक शून्यक है, शून्यक है, इस बहुपद का एक शून्यक है। आइए चेक कर लेते हैं टू अपान थ्री पर भी, P two upon root three पर क्या होगा, three into x square, x अब टू अपान रूट थ्री का स्क्वायर और minus one, three into two upon root three into two upon root three minus one, two upon root three, two upon three minus one, ठीक है। थ्री इंटू टू टू ज़ा ऊपर हो जाएगा four upon root three, root three का गुणा थ्री और माइनस वन, थ्री से three cancel, four minus one, four minus one आ गया इक्वल टू थ्री। यहाँ पर इसका मान शून्य नहीं आ रहा है तो क्या लिखेंगे, नहीं नहीं बहुपद में टू अपान रूट थ्री बहुपद का, बहुपद का शून्यक नहीं है, ठीक। बस ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। अब देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है। तो बेहद आसान है, हमने इसमें आपको तीन क्वेश्चन होमवर्क दिया, उसको आपको करना है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में बहुपद का शून्यक ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है P x equal to x plus five. तो यहाँ पर हमें इसका शून्यक ज्ञात करना है। शून्यक हम कैसे ज्ञात करेंगे, जब x के जिस मान के लिए पी एक्स शून्य हो जाएगा, x के जिस मान के लिए पी एक्स शून्य हो जाएगा, x का वह मान क्या होगा, x बहुपद का शून्यक होगा। तो देखते हैं, अग, अगर x plus five, x plus five लिखा है, हम x का क्या मान रख दें कि, तो अगर हम यहाँ x की जगह पे माइनस फाइव रख देंगे तो माइनस फाइव प्लस फाइव मिलकर जीरो आ जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे x equal to minus five रखने पर, तो पी फाइव हमारा मान आएगा और क्या हो जाएगा, minus five plus five, minus five plus five cancel equal to zero. तो इसका शून्य क्या हो गया, शून्य बराबर क्या हो गया, माइनस फाइव, माइनस फाइव आपका आंसर हो गया, ठीक है। दूसरा देखते हैं, दूसरे में है, दूसरा x माइनस फाइव है तो प्लस फाइव रख देंगे, आंसर आ जाएगा। दूसरा नहीं बता रहे, दूसरा होमवर्क हो गया, दूसरा होमवर्क। तो तीसरा है p x equal to two x plus five.
तो हम यहाँ पर भी अपने आप से देखेंगे कि यक्स का कौन सा मान रख दें। अगर देखिए, अगर दूसरा मेथड है, दूसरा मेथड भी है हमारे पास, अगर हम अगर बड़ा व्यंजक यहाँ पर x प्लस फाइव था केवल, तो हमें पता चल गया कि हाँ जो है माइनस फाइव रख नहीं पा रहा। लेकिन अगर ऐसे बड़ा व्यंजक आ जाए वहाँ हम हमें पता नहीं चलेगा कि हम x का कैसा मान रखेंगे। तो हम यहाँ पर एक चीज़ कर सकते हैं कि अगर हम टू एक्स प्लस फाइव को जीरो के बराबर कर दें तो यहाँ से जो x का मान आएगा वही इसका शून्यक हो जाएगा। हम ऐसे ही करेंगे, इसको तो ऐसे बता दिए। अब इसको भी अगर इस तरह से करते तो x plus five equal to zero रखते और x equal to zero minus five, x बराबर माइनस फाइव आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर भी इसको निकालेंगे, माइनस फाइव हमारा इसका शून्यक हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा शून्यक क्या होगा, अब ऐसे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर रख ही नहीं पाएंगे, तो इसको टू एक्स प्लस फाइव इसी तरीके से हम इसको करेंगे। तो two x equal to zero five इधर आएगा माइनस फाइव हो जाएगा, two x equal to minus five, x equal to two इधर आएगा, इसे इधर मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड हो जाएगा माइनस फाइव अपान टू। तो यहाँ पर जो x का मान आया वो माइनस फाइव अपान टू आया, यही हमारा क्या हो जाएगा, इस बहुपद का शून्यक हो जाएगा माइनस फाइव अपान टू, ये आंसर हो गया। ठीक है, बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्वेश्चन कैसे किया जाएगा अगला क्वेश्चन। चलिए देखते हैं चौथा क्वेश्चन। चौथे में क्या है, p x equal to three x minus two, हमें इसका शून्यक निकालना है। तो हम इस बहुपद को जीरो के बराबर कर देंगे। बहुपद क्या है, three x minus two equal to zero, three x equal to zero, ये इधर माइनस है आके प्लस में जाएगा plus two, three x equal to two, x equal to two upon three आके नीचे हो जाएगा two upon three, x equal to two upon three. तो यहाँ पर टू अपान थ्री जो है ये हमारा शून्यक हो गया, यही हमारा क्या हो गया आंसर टू अपान थ्री। ठीक है, इस तरह से इसको बहुत ही आसानी से कर लेंगे। आगे देखते हैं पांचवा question, p x equal to three x है, तो हम यहाँ पर थ्री एक्स को जीरो के बराबर कर देंगे और x का मान निकाल लेंगे, वही हमारा आंसर होगा। तो x equal to zero upon three हो जाएगा, और जब जीरो में किसी नंबर से भाग देते हैं तो वो क्या आता है, जीरो। तो यहाँ पर इस बहुपद का शून्य क्या होगा, जीरो होगा, जीरो इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे देखते हैं p x equal to a x है, जहाँ पर a does not equal to zero इसलिए लिखा है क्योंकि अगर a zero होगा तो ये अपने आप ही जीरो होगा, यहाँ पर इसका कोई शून्य निकालने का मतलब ही नहीं रह जाएगा। तो a x equal to a x को जीरो के बराबर करेंगे तो यहाँ पर x की वैल्यू आएगी जीरो अपान ए और x बराबर भी क्या आ जाएगा, जीरो। तो यहाँ पर भी x का शून्य क्या हो जाएगा, ज़ीरो आपका आंसर हो जाएगा। तो लास्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और बचा हुआ है, क्वेश्चन नंबर सेवन, आइए उसको भी देख लेते हैं। इसी के साथ ये एक्सरसाइज हो जाएगी एंड, समाप्त। तो P X equal to C X plus D, जहाँ पर लिखा है कि C does not equal to zero और सी और डी वास्तविक संख्याएं हैं, वास्तविक संख्या हैं, तो कोई बात नहीं, चाहे वास्तविक संख्या हो, वास्तविक संख्या है तो भी। तो देखिए पी एक्स को जीरो के बराबर कर देंगे तो हमें x की वैल्यू आ जाएगी और वही x इसका शून्यक होगा। तो पी एक्स कितना है, सी एक्स प्लस डी बराबर जीरो करेंगे तो सी एक्स बराबर जीरो माइनस डी हो जाएगा, ठीक है, C X equal to minus D हो गया। अब यहाँ से x सी को पक्षांतर करेंगे माइनस डी अपान सी हो जाएगा, तो यहाँ पर x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस डी अपान सी, यही इस बहुपद का क्या हो गया, शून्यक हो गया, यही इस बहुपद का शून्यक हो गया और ये हो गया हमारा आंसर। तो ये Exercise 2.2 समाप्त होती है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करिए ज़रूर बताइए। PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।